नमस्कार साथियों, मैं मनीष सिंह एक बार पुनः आप सभी का स्वागत करता हूं सर्वज्ञ क्लासेस के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन। ध्यान से देखिएगा, कॉपी पेन लेके बैठिए, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको लगे उन्हें नोट डाउन करते चलिए, साथ ही साथ अपनी स्कोरिंग करते चलिए। क्लास कंप्लीट होने के बाद अपने स्कोर कार्ड को कमेंट सेक्शन में शेयर करना ना भूलिए। ओके, चलिए देखते हैं। हाल ही में कहा गया कि केरल का पहला एआई स्कूल निम्नलिखित स्थानों में से कहां पर खोला गया? दोस्तों ये केरल का भी नहीं, पूरे भारत का भी पहला एआई स्कूल है और आपको बताना इनमें से किस स्थान पर खोला गया है। चारों लोकेशन केरल की ही हैं, कोच्चि, त्रिशूर, तिरुवनंतपुरम या अलापुझा। तो इसका सही जवाब क्या होगा? त्रिशूर हो जाएगा। हाल ही में भारत का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित स्कूल खोला गया है केरल में, और केरल में कहाँ पर? त्रिशूर में। भारत का पहला है और केरल का भी पहला अगर पूछा जाए तो त्रिशूर में ही होगा, राइट। इसके अलावा केरल के संबंध में कुछ अन्य चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे हाल ही में थेयन अनुष्ठान कला का आयोजन कहाँ पर किया गया है? केरल के अंतर्गत ही किया गया है। केरल सरकार ने ध्यान रखिएगा मुफ्त ओणम किट प्रदान की है हाल ही में। इसके अलावा ये वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अभी आपको पता है जो केरल का नाम केरल है वो चेंज होके केरलम करने के लिए केरल विधानसभा ने एक प्रस्ताव पारित कर दिया है। लेकिन आपको पता है विधानसभा अगर प्रस्ताव पारित करती है किसी भी राज्य का नाम चेंज करने के लिए तो फिर ऐसा नहीं कि वो चेंज ही हो जाएगा, क्योंकि अभी ये जाएगा अनुमति के लिए यूनियन गवर्नमेंट के पास, और यूनियन गवर्नमेंट यानी संसद के द्वारा जब इसे संशोधित किया जाएगा, मान्यता प्रदान की जाएगी, ऐसे प्रस्ताव को संसद से पारित करवा दिया जाएगा, उसके बाद ही नाम चेंज होगा केरल का। अगर मान लिया केरल की कैपिटल तिरुवनंतपुरम का नाम अभी चेंज करना होता तो फिर वहां पर केंद्र की अनुमति की आवश्यकता नहीं होती है। यानी अगर राज्य का नाम चेंज करने की जरूरत होगी तो फिर ऐसा प्रस्ताव सदैव आरंभ किया जाएगा राज्य की विधानसभा, लेकिन फाइनल अनुमोदन इसका करना होगा संसद को। लेकिन अगर किसी राज्य की राजधानी का नाम चेंज करना है तो फिर वहां पर संसद की कोई भी अधिकारिता नहीं है, ऐसा काम विधानसभा ही प्रस्ताव को पारित करके कर सकती है, राइट। आप लोग समझ पाए होंगे। तो ये इसका नाम अभी चेंज कर दिया जाएगा। इसके अलावा ध्यान रखिएगा अतिथि पोर्टल एक लॉन्च किया गया है जो कि प्रवासी श्रमिकों को पंजीकृत करने के लिए है, और ये काम भी केरल सरकार के द्वारा किया गया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जिन्हें आप जरूर ध्यान रखिएगा।
ये न्यूज़ आप दोस्तों देख सकते हैं कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने पहले एआई स्कूल का उद्घाटन किया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसे आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसमें देखो केरल में खुला भारत का पहला एआई स्कूल, तो केरल का तो पहला है लेकिन ये भारत का भी पहला होगा, राइट। ये आपका पहला क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन ध्यान से देखिए। अच्छा, केरल कहाँ पर लोकेशन में होगा, तो आप लोग क्लियरली देख पा रहे होंगे, ये जो यहाँ पर दिख रहा है ये केरल है और इसकी कैपिटल का नाम क्या होगा, तिरुवनंतपुरम। ये जो यहाँ पर इसकी कैपिटल आपको दिख रही है ये है तिरुवनंतपुरम। बिल्कुल एज पर आप देख सकते हैं, एक कोस्टल रीजन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। केरल और तमिलनाडु में कुछ प्राचीन पहाड़ियाँ भी पाई जाती हैं जिन्हें हम लोग क्या कहते हैं, नीलगिरी की पहाड़ियाँ। और साथ ही साथ यहीं पर आपको पहाड़ियाँ देखने को मिलेंगी जिन्हें हम लोग कार्डमम हिल कहते हैं। नीलगिरी की पहाड़ियों का सबसे हाईएस्ट पीक अगर कभी आपसे पूछा जाए तो नाम क्या हो जाएगा, डोडाबेट्टा। और अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए अन्नामलाई की जो पहाड़ियाँ हैं, या सॉरी यहाँ पर कार्डमम हिल्स हैं और अन्नामलाई भी देखने को मिलेंगे, तीन पहाड़ियां हैं तो तीन ध्यान रखिएगा, अन्नामलाई और कार्डमम हिल्स। ये मान लिया अगर अन्नामलाई है तो इसका सबसे हाईएस्ट पीक क्या हो जाएगा, ये आपको जरूर ध्यान रखना है, काफी इंपॉर्टेंट है, अनाईमुदी। अनाईमुदी, तो अनाईमुदी ध्यान रखिएगा इस पूरे रीजन का सबसे हाईएस्ट पीक है। और साथ ही साथ अगर कभी आपसे क्वेश्चन किया जाए कि बताइए जो भारत में पश्चिमी घाट है इसमें भी सबसे ऊंची पर्वत की चोटी कौन सी होगी, तो अनाईमुदी ही होगी। पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक जो सबसे हाईएस्ट पीक आपको देखने को मिलेगी इस पूरे रीजन के अंतर्गत, तो ये आपका अनाईमुदी हो जाएगा। ऊपर कर्नाटक में जाइएगा तो यहाँ पर भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्वतीय क्षेत्र है जिसे हम लोग कहते हैं बाबा बुदान हिल रीजन, बाबा बुदान पर्वतीय क्षेत्र। और इसका अगर सबसे ऊंचा पर्वत की चोटी पूछा जाए, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, इसका नाम है कुद्रेमुख, कुद्रेमुख हो जाएगा। और आपको पता होना चाहिए ये जो रीजन है यह भारत में धात्विक खनिज के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मुख्य रूप से यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा, एक तो आयरन ओर देखने को मिल जाएगा, आयरन ओर, और दूसरा यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा, गोल्ड। इन दो के लिए ये विश्व प्रसिद्ध है। आप समझिए क्या इस क्षेत्र क्षेत्र का नाम होगा, बाबा बुदान हिल रीजन, और इसका हाईएस्ट पीक कुद्रेमुख, राइट। तो यहाँ पर डोडा बेटा ध्यान रखिएगा, नीलगिरी का सबसे ऊंचा पर्वत का चोटी है, और अन्नामलाई जो होगा ये अनाईमुडी की सबसे ऊंची पर्वत की चोटी होगी। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, और सीएम वगैरह तो आपको पता ही होंगे, पिनरई विजयन जी यहाँ के हैं। अगला, <clears throat> हाल ही में किस राज्य सरकार ने एनसीईआरटी के द्वारा हटाए गए अंशों का पुनः पुनः शामिल करने के लिए अतिरिक्त पुस्तकों को लॉन्च किया है? तो एनसीईआरटी ने आपको पता है कुछ टॉपिक्स को हटा दिया है। वर्तमान में बीजेपी गवर्नमेंट है, तो खासकर जो टॉपिक हटाए गए हैं वो आप बोल सकते हैं कि बीजेपी की विचारधारा से मैच नहीं खाते हैं, इस प्रकार के टॉपिक्स को हटाया गया था। और अभी केरल में क्या किया गया है कि उन टॉपिक्स को डायरेक्टली एनसीईआरटी में तो वो शामिल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि एनसीईआरटी के सिलेबस को डिसाइड करने और उसमें कौन-कौन से टॉपिक्स होंगे इन सबको डिसाइड करने के लिए जो कमेटी होती है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत काम करती है। तो राज्य सरकारों की इस पर कोई अधिकारिता नहीं होती है। इसीलिए राज्य की गवर्नमेंट ने क्या किया है कि अलग से कहा, मतलब एक तो एनसीईआरटी इनके यहाँ मान लिया हो गई और दूसरा इन्होंने कहा एक और हम लोग यहाँ पर अपनी बुक निकाल देंगे, तो जो टॉपिक्स यहाँ से हटाए गए हैं वो यहाँ पर शामिल कर देंगे। तो इससे आप समझिए इनका पुराना वाला एनसीईआरटी मेंटेन रहेगा, राइट। तो ये काम यहाँ पर किया जा रहा है। तो ऐसा कौन करेगा? छत्तीसगढ़ करेगा, या यहाँ पर कहा गया कि झारखंड के द्वारा किया जाएगा, या राजस्थान के द्वारा किया जाएगा। तो ये केरल गवर्नमेंट के द्वारा ऐसा किया जाएगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे आप ध्यान रखिएगा। आप न्यूज़ यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे महात्मा गांधी की हत्या का प्रकरण, और हत्या किसने की थी? नाथूराम गोडसे। और आपको पता है बीजेपी जो है वो एक तरीके से इनके सपोर्ट में ही रहती है, तो इसीलिए इन्होंने ये वाला हटा देंगे। गुजरात का जो विवादित दंगा है इसे भी यहाँ से रिमूव किया गया था, तो ये लोग क्या करेंगे, केरल की गवर्नमेंट इसे भी शामिल कर देंगे। तो इस प्रकार के टॉपिक्स जो है वो यहाँ पर शामिल कर दिया जाएगा, राइट। ये केरल सरकार की न्यूज़ है, आप क्लियरली यहाँ पर देख सकते हैं। अब केरल के बारे में अभी मैं आपको बता चुका हूँ, आप रिकॉल करिए। <clears throat> अगला देखिए, हाल ही में कहा गया कि प्रकाशित पुस्तक इंपॉर्टेंट है, drunk on love the life vision and songs of Kabir, ये बुक आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से इसका राइटर कौन होगा, इसका राइटर कौन होगा? तो क्या नीरजा चौधरी के द्वारा लिखी गई है, या एम वेंकैया नायडू, या सारिका भारद्वाज, या इनमें से कोई नहीं होगा? तो इसका यहाँ पर सही जवाब क्या होगा? अब इसमें से जो राइटर हैं वो तो यहाँ कहीं पर नहीं दिए गए हैं, तो इसमें सही जवाब क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इसके राइटर का नाम अगर हम लोग बातचीत करें तो क्या हो जाएगा? काफी इंपॉर्टेंट बुक है, विपुल रिखी, विपुल रिखी ये इसके राइटर हो जाएंगे। बुक्स के संबंध में ये सब नाम भी अभी चर्चित रहे। जैसे नीरजा चौधरी ने अभी एक नई बुक लिखी थी, हाउ प्राइम मिनिस्टर्स डिसीजन। क्या इनकी बुक का नाम है? How prime ministers decision. दूसरा यहाँ पर ध्यान से देखिए एम वेंकैया नायडू, तो क्या इनकी कोई बुक अभी चर्चा में रही थी? बिल्कुल, एज द व्हील टर्न्स। कौन सी बुक होगी? एज द व्हील टर्न्स। और एक नाम यहाँ पर दिया गया सारिका भारद्वाज, तो इनकी पुस्तक भी काफी इंपॉर्टेंट है, अ फूल्स जर्नी। कौन सी हो जाएगी? A fool's journey, fool's journey.
अ फूल्स जर्नी। तो ये सब इनकी बुक्स हो गई। और ये जो आपने क्वेश्चन में दी गई थी इसके राइटर का नाम क्या है? विपुल रिखी हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख भी सकते हैं राइटर का नाम क्या है, Vipul Rikhi. Drunk on love आप जरूर ध्यान रखिएगा, राइट। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए, हाल ही में कहा गया कि इन्फोसिस का ब्रांड एम्बेसडर निम्नलिखित में से किसे बनाया गया है? इन्फोसिस का ब्रांड एम्बेसडर इनमें से कौन बनाया गया? क्या दीपिका पादुकोण है, या सुनील छेत्री हैं जो प्रसिद्ध भारत के फुटबॉलर, या राफेल नडाल हैं, ये भी फुटबॉलर हैं स्पेन के, और विराट कोहली ये प्रसिद्ध क्रिकेटर हैं भारत के। तो इसका यहाँ पर सही जवाब क्या होगा? राफेल नडाल। ये ध्यान रखिएगा, नए ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं। इसके अलावा कुछ अन्य ब्रांड एम्बेसडर हैं, उनके बारे में भी मैं आपको बताता हूं। ये आप न्यूज़ देख सकते हैं कि इन्फोसिस ने साइन किया है अभी एग्रीमेंट राफेल नडाल के साथ ब्रांड एम्बेसडर के रूप में। और ये ध्यान रखिएगा, इनकी जो डील हुई है ये तीन वर्षों के लिए हुई है, यानी अगले तीन वर्षों तक इन्फोसिस के ब्रांड एम्बेसडर यही रहने वाले हैं। कुछ और लेटेस्ट ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं जिनके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा, जिसमें सबसे पहले हैं एसिक्स, इसके ब्रांड एम्बेसडर बनी हैं श्रद्धा कपूर। इसके अलावा ध्यान रखिएगा वर्ल्ड प्रोफेशन रेसलिंग हब, इसके बने हैं संग्राम सिंह। अगला यहाँ पर प्लक, इसके हैं करीना कपूर। और एक ध्यान रखिएगा वीपीसीएल, इसके नए ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं राहुल द्रविड़। तो ये चार पांच नाम आपको जरूर ध्यान रखना। ये न्यूज़ इन सब में ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ज़्यादा लेटेस्ट है, जिसे आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में कहा गया कि पोषण जागरूकता सूचकांक जारी किया गया है, जिसमें शीर्ष पर कौन सा राज्य रहा होगा? शीर्ष पर कौन सा राज्य रहा है? ध्यान से देखिए, क्या मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, या पंजाब है, या झारखंड? तो इसका यहाँ पर सही जवाब क्या बनेगा? पंजाब हो जाएगा, पंजाब हो जाएगा, राइट। <clears throat> तो यहाँ पर आप क्लियरली रैंकिंग देख सकते हैं। इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करना चाहूँगा, जूम करके आपको दिखा देता हूँ ताकि आप क्लियरली इस रैंकिंग को देख पाएँ, ठीक है। देखिए ध्यान से, <clears throat> पंजाब इसमें फर्स्ट पे रहा है, कर्नाटका जो है वो सेकंड पे है, दिल्ली इसमें रहा है वो थर्ड पे, उत्तराखंड फोर्थ और फिफ्थ पे असम रहा है। ये टॉप फाइव हो गए। और अगर बॉटम से आपसे पूछा जाए तो सबसे निचले स्तर पर इसमें बिहार रहा है। बिहार से थोड़ा सा ऊपर आंध्र प्रदेश देखने को मिलेगा, फिर राजस्थान, फिर तमिलनाडु और फिर गुजरात। तो आप याद रख सकते हैं कि इसमें सबसे अच्छा परफॉर्मेंस जो किया है वो पंजाब ने, और सबसे जो बेकार परफॉर्मेंस रहा है वो बिहार का रहा है, राइट। तो इसे आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा। मैप में आप अपने स्टेट वगैरह देख लिया करो। ये जो आपको स्लाइड्स हैं और इस पर बेस्ड जो नोट्स हैं मैंने आपको पहले ही बता दिया था, वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी मिलेंगे, हमारे ऐप पर भी मिलेंगे, वेबसाइट पर भी मिलेंगे। तीनों के ही लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में है। इसके अलावा जब ये कंप्लीट हो जाए तो ऐप पर जाके और वेबसाइट पर जाके जहाँ कहीं भी आपको सुविधा रहे टेस्ट को जरूर सॉल्व करिएगा, तभी इसका पूरा लाभ आपको मिल पाएगा। करंट अफेयर की क्लास चूंकि अभी बिल्कुल इनिशियल मोड में है, जैसे जैसे आगे बढ़ेगी हम लोग मतलब इस पर बहुत अच्छा काम करेंगे। अभी तो बस आप लोग सपोर्ट करते चलिए और धीरे धीरे लोग जुड़ते रहेंगे और ये कारवां इसी तरीके से आगे बढ़ता रहेगा। अगला देखिए, एक स्कीम काफ़ी पहले लॉन्च की गई थी यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा, पीएम राइज, और उसी की तर्ज पर अभी एक स्कीम लॉन्च की गई है सीएम राइज। आपको बताना है इस प्रकार की ये एजुकेशन सेक्टर से जुड़ी हुई स्कीम है, तो इसे किस के द्वारा लॉन्च किया गया है? क्या छत्तीसगढ़ के द्वारा या गुजरात गवर्नमेंट के द्वारा या मध्य प्रदेश के द्वारा या उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो दोस्तों सही जवाब इसका क्या होगा? मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। इस स्कीम के बारे में थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं। आप देख सकते हैं दीक्षा क्या है? दीक्षा एक भारत सरकार का ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जिसमें सैटेलाइट के माध्यम से दूरदर्शन चैनल का यूज करके शिक्षा से संबंधित विभिन्न प्रकार के कार्यक्रमों का प्रसारण किया जाता है। इस स्कीम के बारे में अगर हम लोग बातचीत करें, एक सेकंड में थोड़ा सा इसे जूम करके आपको दिखाना चाहूँगा, तो यहाँ पर आप लोग ध्यान से देखिए कि इसमें कौन-कौन सी सुविधाएं देखने को मिलेंगी। एक तो ध्यान रखिएगा, सर्व सुविधायुक्त अधोसंरचना यानी इंफ्रा जो होगा वो ऐसा होगा जिसमें सारी सुविधाएं निहित होंगी, पर्याप्त एवं दक्ष शिक्षक होंगे, मतलब शिक्षक जो होंगे काफ़ी कुशल होंगे, ऐसा नहीं किसी को भी रख लिया गया। बेहतर विद्यालय का नेतृत्व होगा, अभिभावकों की सहभागिता पर इसमें ध्यान दिया जाएगा, सभी विद्यार्थी 21वीं सदी के कौशल अर्जित कर सकें इस हेतु गुणवत्ता युक्त स्मार्ट कक्षाएं होंगी, सभी प्रकार की प्रयोगशालाएं वगैरह इसमें खोली जाएंगी और जो प्रयोगशालाएं यहाँ पर होंगी वो अटल टिंकरिंग लैब्स के अंतर्गत स्थापित की जाएंगी। विद्यार्थियों के सर्वांगीण विकास हेतु कला, संगीत, खेलकूद आदि की सुविधा उपलब्ध रहेगी। परिवहन की भी उचित व्यवस्था यहाँ पर की जाएगी। पूर्व प्राथमिक शिक्षा और व्यावसायिक शिक्षा पर भी पर्याप्त महत्व दिया जाएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और महत्वाकांक्षी परियोजना है जिसे आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये बड़ी सी स्लाइड है, इस पे आप पढ़ सकते हैं। ये सब आपके नोट्स के लिए यहाँ पर किया जाता है। मध्य प्रदेश के बारे में आप चाहें तो कुछ और चीज़ें याद रख सकते हैं, जैसे मैं आपको कुछ एक चीज़ें बताना चाहूँगा। कुछ अन्य स्कीम्स भी मध्य प्रदेश की चल रही हैं, आपसे पूछी जा सकती हैं। जैसे एक इनकी स्कीम है लाडली बहना योजना, लाडली बहना योजना, बहना योजना। इसके अंतर्गत क्या किया जाएगा, जो महिलाएं होंगी इनके अकाउंट में डायरेक्टली डीबीटी के माध्यम से एक हजार रुपये प्रत्येक महीना डाले जाएंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट योजना है लाडली बहना। इसी तरीके से इनकी एक योजना, हालांकि वो योजना क्या है पहले लॉन्च की गई थी, अभी उसे रीलॉन्च किया गया है, लाडली लक्ष्मी योजना, लाडली लक्ष्मी योजना, इसे आपको ध्यान रखना है, काफी इंपॉर्टेंट है, पुरानी स्कीम है लेकिन क्या किया गया, रीलॉन्च किया गया। मध्य प्रदेश के बारे में एक दो इंपॉर्टेंट चीजें मैं आपको और बताता हूं। अभी मध्य प्रदेश के संबंध में एक कमेटी चर्चा में रही थी जिसका नाम है राजेश गोपाल कमेटी, राजेश गोपाल समिति। ये किससे संबंधित है? आपको दोस्तों पता होना चाहिए कि अफ्रीका और नामीबिया से हम लोगों के यहाँ कुछ एक चीता लाए गए थे कुछ समय पहले, और उन्हें कहाँ पर रखा गया था? पालपुर कूनो नेशनल पार्क में। पालपुर कूनो नेशनल पार्क ये मध्य प्रदेश के अंतर्गत है, लेकिन वो अपने आप को इसके पर्यावरण के अनुसार ढाल नहीं पाए और धीरे धीरे उनमें से कई की मृत्यु हो गई। अब इन्हें यहाँ से ट्रांसफर किया जा रहा है और इन्हें शिफ्ट कहाँ पर किया जाएगा? तो इन्हें शिफ्ट दोस्तों किया जा रहा है Gandhi Sagar, Gandhi Sagar wild life sanctuary. ये कहाँ पर है? ये मध्य प्रदेश और राजस्थान के बॉर्डर, अधिकांश हिस्सा इसका मध्य प्रदेश में। तो यहाँ से ध्यान रखिएगा कूनो से ट्रांसफर किए जा रहे हैं यहाँ पर, और ये सुझाव दिया गया था राजेश गोपाल कमेटी के द्वारा, इसलिए ये कमेटी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसी से मिलती जुलती एक खबर आप चाहो तो और याद रख सकते हो। आपको पता है कि यहाँ पर एक दुर्गावती वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और एक आपने यहाँ पर नाम सुना होगा नौरादेही, नौरादेही। अब दोनों को मिलाकर ध्यान रखना है आपको, एक टाइगर रिजर्व बनाया जा रहा है और इस टाइगर रिजर्व का नाम क्या होगा? दुर्गावती टाइगर रिजर्व। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। दुर्गावती वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और जो यहाँ का नौरादेही है, दोनों को मिलाकर ये बनाया जा रहा है। तो इसे आप चाहो तो यहाँ पर याद रख सकते हो। और मध्य प्रदेश के बारे में एक अंतिम चीज मैं आपको और बताना चाहूंगा। मध्य प्रदेश में एक सिटी है सांची। सांची तो आपको पता ही होगा, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स भी यहाँ पर हैं, स्तूप वगैरह काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अशोक के द्वारा जो बनवाया गया था। ये क्या है, मतलब क्यों इंपॉर्टेंट होगा? ये भारत का पहला सोलर सिटी बना है, भारत का पहला सोलर सिटी बना है। और अगर आपसे पूछा जाए बताइए भारत का पहला, भारत का पहला सोलर विलेज कौन सा बना था, सोलर विलेज, तो इसका सही जवाब क्या होगा? मोढेरा। और मोढेरा कहां पर देखने को मिलेगा? ये आपको देखने को मिलेगा गुजरात के अंतर्गत, गुजरात के अंतर्गत, राइट। तो ये इंफॉर्मेशन आपको जरूर ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन हम लोग ध्यान से देखते हैं, ठीक है। <clears throat> देखिए कहा गया कि हाल ही में तेज गेंदबाज जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने का कीर्तिमान स्थापित किया है, और ये ध्यान रखिएगा यह कारनामा करने वाले दूसरे गेंदबाज बने हैं, यानी विश्व के दूसरे ऐसे गेंदबाज हैं जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट में 100 विकेट कंप्लीट कर लिए हैं। और इस खिलाड़ी का नाम क्या होगा? क्या इनका नाम ट्रेविस हेड है, स्टुअर्ट ब्रॉड होगा, मिचेल स्टार्क होगा या जेम्स एंडरसन होगा? जेम्स एंडरसन होगा। तो ध्यान से देखिए इसका सही जवाब क्या होगा, स्टुअर्ट ब्रॉड। और इनके बारे में आप सभी को जरूर पता होगा, जब इनका नाम आता है तो युवराज सिंह के छह छक्के आपको जरूर याद आते होंगे, इनकी बॉलिंग पर ही लगाए गए थे। ये जो खिलाड़ी है ये इंग्लैंड का खिलाड़ी है और वो युवराज सिंह से आप जरूर कनेक्ट रखिएगा। क्या किए थे? छह छक्के इनकी बॉल पर ही लगाए थे। ये काफ़ी मतलब अच्छे उस समय भी गेंदबाज हुआ करते थे, लेकिन वो पता नहीं उस दिन क्या हुआ, अजीब सी बॉलिंग कर रहे थे, एकदम से फुल टॉस दिए जा रहे थे और युवराज सिंह मारे जा रहे थे। खैर कोई बात नहीं। तो अभी क्या हुआ है, इन्हें ये वाला रिकॉर्ड हासिल करने का मौका मिला है। इसके साथ ही इन्होंने संन्यास लेने की घोषणा भी कर दी है, संन्यास लेने की घोषणा भी कर दी, तो अब ये संन्यास भी ले लेंगे इसी के साथ। नाम इनका क्या होगा, स्टुअर्ट ब्रॉड। इसमें एक क्वेश्चन अभी हाल फिलहाल में ये पूछा जा सकता है कि इनका जो छह सौवां शिकार था वो कौन था? तो छह सौवां शिकार ध्यान रखिएगा थे ट्रेविस हेड। ट्रेविस हेड ये कहाँ का खिलाड़ी है? ये भी क्रिकेटर है और ये ऑस्ट्रेलिया का खिलाड़ी है ट्रेविस हेड। ये इनके थे छह सौवें शिकार। अब ये पहले आप हेडलाइन देख लीजिए। अपने आखिरी टेस्ट में स्टुअर्ट ब्रॉड ने बना डाला वर्ल्ड रिकॉर्ड। टेस्ट क्रिकेट में 146 साल के इतिहास में कोई नहीं कर पाया ऐसा, और इन्होंने क्या किया है, वो जो 600 विकेट वाला मैंने आपको बताया वो इन्होंने किया है। ठीक है, कुछ अन्य खिलाड़ियों के नाम इसी कड़ी में मैं आपको बता दे रहा हूं। जैसे विश्व में सर्वाधिक टेस्ट के जो विकेट हैं वो हैं मुथैया मुरलीधरन, श्रीलंका के महान खिलाड़ी, आप सभी लोगों के कभी न कभी फेवरेट रहे होंगे मुरलीधरन। और मुरलीधरन के जीवन में तो वैसे ही आपको पता है काफ़ी महत्वपूर्ण घटनाएं घटी हैं। और अभी एक घटना इनके संबंध में क्या याद रखना है कि इनके जीवन के ऊपर एक मूवी बन रही है 800। 800 क्या है? ये मूवी का नाम है, मूवी। और 800 मूवी क्यों बन रही होगी? क्योंकि इन्होंने 800 ही विकेट प्राप्त किए हैं। और इसमें आपसे पूछा जा सकता है कि मुथैया मुरलीधरन जो है उनका किरदार कौन निभा रहा है, क्योंकि अपने आप जाके तो एक्टिंग करेंगे नहीं, वो कोई एक्टर तो है नहीं, वो तो खिलाड़ी है। तो इनका नाम है मधुर मित्तल। मधुर मित्तल, मधुर मित्तल का नाम आपको ध्यान रखना है। विश्व में सर्वाधिक विकेट जो है इनके नाम है। सेकेंड नंबर पर इसमें कौन आता है? Shane Warne. Shane Warne, अब इनका नाम आप सभी लोग जरूर जानते होंगे, ये ऑस्ट्रेलिया का खिलाड़ी है। और इनके नाम कितने हैं? यहां पर मैंने 800 बताए हैं और इनके जो विकेट हैं 708, 708। थर्ड पे जो खिलाड़ी है उसका नाम क्या हो जाएगा, जो यहां पर लिखा हुआ है, जेम्स एंडरसन। और इनके जो टोटल विकेट हैं 688, इन्होंने विकेट प्राप्त किए। और फोर्थ नंबर पर पूरे वर्ल्ड में जो है वो खिलाड़ी हैं भारत के, और उनका नाम क्या है? अनिल कुंबले।
भारत के महान स्पिनर रहे हैं और इनके जो टोटल विकेट हैं वो हैं छः सौ छः सौ उन्नीस इनके विकेट हैं। तो ये सब आप ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। आप कमेंट सेक्शन में ये लिखिए कि शेन वॉर्न की आत्मकथा का नाम क्या है और अनिल कुंबले की आत्मकथा का नाम क्या है, ठीक है। तो ये आपका स्टुअर्ट ब्रॉड हुआ, इसके बारे में आप जरूर ध्यान रखिएगा। अब <clears throat> ये इंग्लैंड के थे तो इंग्लैंड वगैरह तो आपको पता ही होगा दोस्तों कहाँ पर पड़ता है। ये जो रीजन आपको यहाँ पर दिख रहा है ये आपका रहेगा इंग्लैंड। जो इधर वाला मुख्यतः हिस्सा है इसे इंग्लैंड के नाम से जाना जाता है। ये पूरा जो है इसे आयरलैंड द्वीप समूह के नाम से जाना जाता है। इसमें दो कंट्री हैं, एक उत्तरी आयरलैंड होगा और एक दक्षिणी आयरलैंड होगा। जो दक्षिणी आयरलैंड है ये एक संप्रभु स्वतंत्र कंट्री है और इसकी कैपिटल का नाम यहाँ पर क्या होगा कमेंट में बताइए। और उत्तरी आयरलैंड की कैपिटल जो है वो है बेलफास्ट। कौन सी? बेलफास्ट हो जाएगी। अभी ऑस्ट्रेलिया आया था तो ऑस्ट्रेलिया भी आप ध्यान रखिएगा। ये जो यहाँ पर रीजन है ये है ऑस्ट्रेलिया, जिसकी कैपिटल क्या होगी? कैनबरा। और ये न्यूजीलैंड, इसका कैपिटल मैंने आपको वेलिंगटन बताया था जो कि कुक जलसंधि पर अवस्थित है, राइट। अगला क्वेश्चन ध्यान से <clears throat> देखिए, कहा गया कि 2023 फिडे महिला विश्व चैंपियनशिप का खिताब निम्नलिखित में से किस महिला खिलाड़ी के द्वारा जीता गया? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट ये खिलाड़ी है, मतलब एकदम से करिश्माई खिलाड़ी आप इसे समझ सकते हैं। तो ध्यान से देखिए, इसमें विनर का नाम पूछा गया, क्या इनका नाम तनिषा सचदेवा होगा? ये भारत की बहुत ही प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं शतरंज की। या कोनेरू हम्पी, ये भी भारत की ही खिलाड़ी है। या जू वेंजुन, इनके बारे में मैं आपको बता चुका हूं। या इनका नाम ली तिंगजी होगा। तो इसका सही जवाब क्या बनेगा? जू वेंजुन। और जू वेंजुन ये कहाँ की खिलाड़ी हैं? ये खिलाड़ी है दोस्तों चाइना की, चाइना की। और ये ध्यान रखिएगा इस समय वर्ल्ड की नंबर वन खिलाड़ी है, विश्व की नंबर वन खिलाड़ी है जू वेंजुन महिलाओं के मामले में। इसके बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए। अब आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो 2023 फीडे महिला विश्व चैंपियनशिप हुआ था उसमें उपविजेता कौन रहा था? ये आपसे पूछा जा सकता है कि इन्होंने किसको हराकर ये खिताब जीता, तो इन्होंने ली तिंगजी को हराया था, ये इसमें उपविजेता रहे। और ये खिलाड़ी कहाँ की है? चाइना की, ये भी चाइना की और ये भी चाइना की। यहाँ पर एक चीज और ध्यान रखिएगा, इसी तरीके से जो मेंस वर्ल्ड चैंपियनशिप हुआ था, मेंस वर्ल्ड चैंपियनशिप चैंपियनशिप हुआ था, इसमें जो खिलाड़ी टॉप पर रहा इनका नाम क्या होगा? इनका नाम है डिंग लेरेन, डिंग लेरेन। और ये खिलाड़ी भी चाइना से ही है। ये कहाँ से है? चाइना से है। तो विश्व में अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए महिलाओं में नंबर वन खिलाड़ी कौन है, जू वेनजुन। और विश्व में अगर आपसे पूछा जाए कि डिंग लेरन जो है ये क्या होंगे, ये नंबर वन पुरुष खिलाड़ी, और दोनों ही चाइना से हैं। तो मेल फीमेल इस समय दोनों ही जो विश्व चैंपियन है वो दोनों ही आपके चाइना से रहेंगे। फिडे के बारे में आपको बता चुका हूँ, इतना जरूर ध्यान रखिएगा कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर देखने को मिलेगा। हेडक्वार्टर इसका है लुजॉन के अंतर्गत।
लुजान। और ये कहाँ पर है? ये एक स्विस सिटी है, स्विट्जरलैंड के अंतर्गत देखने को मिलेगा, राइट। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। सेमिकॉन इंडिया 2023 का आयोजन हाल ही में किया गया है और आपको बताना है इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या इसका आयोजन गुजरात में किया गया है, उत्तर प्रदेश में, नई दिल्ली या कर्नाटका के अंतर्गत किया गया? तो दोस्तों इसका जो आयोजन हुआ है वो गुजरात में हुआ है। गुजरात में कहाँ पर? तो एक सिटी पड़ती है गांधीनगर, जो कि कैपिटल सिटी है, गांधीनगर के अंतर्गत इसका किया गया था। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी गए थे, आपने शायद देखा भी होगा इसका लाइव टेलीकास्ट। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सेमिकॉन आपको लग ही रहा होगा, सेमिकॉन क्या है? ये एक प्रकार का सम्मेलन है जो कि सेमीकंडक्टर्स के ऊपर है। सेमीकंडक्टर आप लोग जानते हैं? सेमीकंडक्टर आप समझिए एक प्रकार की धातु है और उसका प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? इसका प्रयोग किया जाता है जो आपकी चिप्स होती हैं, खाने वाले नहीं, डाटा स्टोर और डाटा को ट्रांसफ़र करने के लिए जो चिप बनाई जाती है, आपके फ़ोन का सर्किट जैसे हुआ या कंप्यूटर के अंदर जो चिप वगैरह लगाई जाती हैं, उन सब की मैं बात कर रहा हूँ। तो उसके ऊपर था। यहाँ पर एक चीज़ आपसे ये पूछी जा सकती है कि जो चिप फोर कंट्री हैं वो कौन-कौन होंगे? Chip four, chip four country को ही ध्यान रखिएगा, फाइव कंट्री के नाम से भी जाना जाता है। तो इसमें कौन-कौन सी कंट्री शामिल हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें एक तो अपना पड़ोसी कंट्री शामिल है ताइवान, एक कंट्री इसमें कौन सा शामिल होगा जापान, एक कंट्री इसमें शामिल है साउथ कोरिया और एक इसमें शामिल है यूएसए। तो ध्यान रखिएगा इसमें चिप फोर में आपके चार देश शामिल हैं, ताइवान हुआ, जापान हुआ, साउथ कोरिया और यूएसए इसके अंतर्गत शामिल है, राइट, ठीक है। <clears throat> आप याद करो मैंने एक कंपनी और आपको बताई थी, यूएसए की एक कंपनी है माइक्रोन। कहाँ की कंपनी है? यूएसए की। और ये क्या कर रही है? ये अभी गुजरात में सेमीकंडक्टर निर्माण के लिए एक प्लांट स्थापित कर रही है। एक आप ये भी ध्यान रख सकते हैं। इस समय मतलब काफ़ी कुछ चल रहा है सेमीकंडक्टर के ऊपर, क्योंकि भविष्य में आप देखिएगा जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ रहे हैं हमारे जीवन में चिप का महत्व बहुत ज़्यादा बढ़ता चला जा रहा है। इसके अलावा ध्यान रखिएगा एक न्यूज़ आप चाहो तो और याद रख सकते हो, जैसे India plus Lithuania. Lithuania, Lithuania कहाँ पर है? ये एक यूरोपियन कंट्री है लिथुआनिया, रसिया के पश्चिम की तरफ देखने को मिलेगा। ये सेमीकंडक्टर के निर्माण के लिए अभी समझौता किया है। आप ये समझिए कि दोनों मिलकर सेमीकंडक्टर के ऊपर काम करेंगे। और भारत का सेमीकंडक्टर मिशन तो मैंने आपको बताया था 2022 से 2027 तक चल रहा है, वो अभी मतलब कंटिन्यू है, तो इसे आप चाहो तो ध्यान रख सकते हो, ठीक है। <clears throat> आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या है, सेमीकॉन इंडिया 2023 और इनाग्रेटेड बाय नरेंद्र मोदी, और इसमें ये है गांधीनगर के अंतर्गत इसका आयोजन किया गया था गुजरात में, ठीक है। इसकी लोकेशन कहाँ पर है? ये गुजरात है, ये इसका कैपिटल क्या होगा? गांधीनगर हो जाएगा। ये जो है ये कच्छ की खाड़ी, इससे जुड़ा हुआ क्षेत्र कच्छ का रण बोला जाता है। और ये इधर जो पार्ट आपको दिख रहा है इसे हम लोग अरेबियन सी, अरब सागर, यानी अरब सागर से जुड़ा हुआ है। भारत में सबसे लंबी कोस्टल लाइन जो है वो इसी राज्य की है, किसकी? गुजरात की। और ये पाकिस्तान के साथ भी अपना बॉर्डर शेयर करता है। पाकिस्तान के साथ अपना बॉर्डर कौन कौन शेयर करता है? गुजरात हो जाएगा, राजस्थान हो जाएगा, पंजाब हो जाएगा, कश्मीर हो जाएगा और इधर आपका लद्दाख हो जाएगा। लद्दाख का बॉर्डर जो है वो तिब्बत से भी लगता है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। तिब्बत तो अभी है नहीं, तो आप इसे चाइना बोल सकते हैं। भाई तिब्बत जो था उसके ऊपर अभी चाइना ने अधिकार करके रखा है। तो कितने राज्य हुए जो पाकिस्तान के साथ बाउंड्री शेयर कर रहे हैं? एक, दो, तीन, तीन ही राज्य हुए और दो संघ शासित प्रदेश हैं। टोटल फाइव एंटिटी हैं जो बॉर्डर बनाती हैं पाकिस्तान के साथ, जिसमें से तीन राज्य हैं और ध्यान रखिएगा दो संघ शासित प्रदेश हैं। आज की क्लास का अंतिम क्वेश्चन, और अंतिम क्वेश्चन के बाद एक क्वेश्चन मैं आपको दूंगा प्रैक्टिस के लिए, उसका जवाब आपको क्लास खत्म होने के बाद कमेंट सेक्शन में देना है। अगला देखिए, बीडीएल से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। बीडीएल यानी भारत डायनेमिक्स लिमिटेड का नया सीएमडी कौन बनाएगा? सीएमडी का मतलब यहाँ पर दो शब्द हैं, एक सी है और दूसरा एमडी है। एमडी का मतलब तो प्रबंध निदेशक, मैनेजिंग डायरेक्टर होता है, और सी फॉर यहाँ पर चेयरमैन, यानी किसी भी संस्था का जो अध्यक्ष होता है। तो ये यहाँ पर लिखा गया है सीएमडी। इसका जरा जवाब आप देख लीजिए। और ये आपको पता होना, जो बीडीएल है ये काफ़ी बड़े बड़े उपकरण बनाती है, खासकर डिफेंस से संबंधित, और ये सीधे सीधे रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत काम करती है, रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत काम करते हैं, जिसके वर्तमान मंत्री राजनाथ सिंह हैं। और बीडीएल का हेडक्वार्टर आपसे कई बार पूछ लिया जाता है, ये जरूर आप ध्यान रखिएगा, हैदराबाद। इसका हेडक्वार्टर कहां पर देखने को मिलेगा? ये हैदराबाद के अंतर्गत होगा। तो इसके सीएमडी जो अभी हाल ही में बनाए गए हैं, इनका नाम क्या है? ए माधव राव हो जाएगा। ये हैं ए माधव राव, और ये बनाए गए हैं बीडीएल के नए सीएमडी, नए सीएमडी बनाए गए, राइट। चलिए इसके बारे में कुछ अन्य चीज़ें मैं आपको बता दे रहा हूँ। बीडीएल जैसे आपको लग रहा होगा भाई रक्षा से संबंधित काम करते हैं, लेकिन इसने क्या अभी तक कुछ बनाया है? तो बिल्कुल बनाया है। जैसे आपने आकाश का नाम सुना होगा, उसको बनाने में काफ़ी प्रमुख भूमिका है। आकाश क्या है? ये surface to air missile Bharat की है, सरफेस टू एयर मिसाइल है। इसके अलावा जैसे आपने नाम सुना होगा अमोघ मिसाइल, इनकी अलग अलग सीरीज रहती हैं। अमोघ मिसाइल ये भी ध्यान रखिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट मिसाइल है और इसका निर्माण किया जाता है बीडीएल के द्वारा। और एक मिसाइल का नाम जैसे ध्यान रखिएगा अस्त्र, अस्त्र काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और अस्त्र कैसे मार करती है? अस्त्र आप ध्यान रखिएगा ये एयर टू एयर मार करने में सक्षम है। क्या नाम इसका है? वेरी गुड, बहुत बढ़िया, अस्त्र हो जाएगा। तो ये तीन आप ध्यान रखो, बस इतना आपका हो जाएगा। हालांकि सबसे भारत में जो शक्तिशाली मिसाइल है उसका नाम है अग्नि।
फाइव। ये एक आईसीबीएम कैटेगरी का मिसाइल है, आईसीबीएम कैटेगरी का मिसाइल है। आईसीबीएम का मतलब क्या है? इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, यानी जो अपना उपमहाद्वीप है इसके बाहर भी जाकर ये मार करने में सक्षम होगा। ऐसी मिसाइल को हम लोग कहते हैं आईसीबीएम। और आप कमेंट में बताइए कि जो अग्नि हुआ, पृथ्वी हुआ, इस प्रकार के मिसाइल भारत में डेवलप किए जा रहे हैं, ये कौन से प्रोग्राम के अंतर्गत बनाए जा रहे हैं जो इंदिरा गांधी जी के टाइम में स्टार्ट किया गया था। हालांकि आधा नाम मैंने लिख ही दिया है, मैं ही आपको बताता हूँ। इसका नाम क्या है? Inter guided missile development programme, IGMDP कहा जाता है, inter guided missile development programme. इसके अंतर्गत ही आपका मिसाइल बनाया गया हुआ, जैसे नाग इसी के अंतर्गत बना हुआ है, अग्नि इसी के अंतर्गत बना हुआ है, पृथ्वी इसी के अंतर्गत बना हुआ है, आकाश इसी के अंतर्गत बना हुआ है। तो ये प्रोग्राम बहुत ही इंपॉर्टेंट है भारत सरकार का, राइट। अब आज का जो अभ्यास प्रश्न है वो आपके सामने है। ये मैंने आपको डिटेल में पढ़ाया था कि जो टाइफून है पालीम, इसका नामकरण निम्नलिखित में से किस देश के द्वारा किया गया है? क्या चीन, हांगकांग, वियतनाम, अच्छा कौन सा देश इसमें प्रभावित है या क्या इसमें पूछा गया का नामकरण पूछा गया, सॉरी। तो क्या चीन, हांगकांग और वियतनाम ने किया है, या यमन ने किया है, भारत ने किया है, फिलीपींस ने किया है, या ईरान ने किया है? जो भी इसका जवाब रहे वो आपको कमेंट सेक्शन में देना है। क्लास को मैक्सिमम आप लोग शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और रेगुलरिटी आप लोग बनाइए, ठीक है ना। फिर हम लोग मिलेंगे कल की क्लास में। थोड़ा सा आप सभी लोग सपोर्ट करिए, फिर आप लोग जानते हैं कि भाई हम लोग सबसे बेस्ट जो क्लास हो सकती है उसे प्रोवाइड करेंगे। जिन भी दोस्तों ने वीडियो को देखा उनका बहुत बहुत धन्यवाद। लगातार जुड़ते रहिए। ये क्लास मैं कोशिश करूंगा ऑफलाइन मोड में सुबह पाँच बजकर तीस मिनट पर अपलोड कर दी जाए। लाइव क्लास नहीं करवाऊंगा क्योंकि अभी ऑडियंस उस हिसाब से नहीं कनेक्ट हो पाई है, तो ये क्लास आपकी जो होगी वो ऑफलाइन थ्रू ही मैं ऐसे ही अपलोड कर दिया करूंगा। आप वीडियो देख लीजिएगा, नोट्स बना लीजिएगा। कुल मिला के आपका मुख्य टारगेट है सीखना और मेरा है सिखाना, तो दोनों लोग इसी परिप्रेक्ष्य में जुड़ेंगे, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं कल की क्लास में।